तो इस वीडियो में हम बात करेंगे IGNOU ने जून 2024 एग्जाम के लिए जो Assignment Submission है वो Start कर दिया है। और आज मैं आपको बताने वाला हूं आपके रीजनल सेंटर वाले और स्टडी सेंटर वाले असाइनमेंट को ऑनलाइन मोड में जमा लेंगे या फिर ऑफलाइन मोड में। साथ ही में असाइनमेंट जमा करने की लास्ट डेट क्या है और जो भी लास्ट डेट है इसको और आगे एक्सटेंड किया जाएगा या फिर नहीं। तो इन सभी चीजों के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं जून 2024 एग्जाम के लिए जो Assignment Submission है वो Start हो चुका है। अगर आपका असाइनमेंट बन चुका है तो आप इसको सबमिट करवा सकते हैं, नहीं बना है तो जितना जल्दी आप बना लेंगे अच्छा रहेगा। वैसे मार्च और अप्रैल में असाइनमेंट सबमिट होने वाली है। अगर असाइनमेंट बनाने में आपको कोई प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि असाइनमेंट का आंसर आपको नहीं मिल रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं कि हमारे टीम से इस WhatsApp Number पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और असाइनमेंट का जो आंसर है वो आप पीडीएफ फॉर्मेट में कम दामों में खरीद सकते हैं। ये जो WhatsApp Number है ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। और अब बात करते हैं कि आपके रीजनल सेंटर वाले असाइनमेंट को ऑनलाइन मोड में जमा लेंगे या फिर ऑफलाइन मोड में। तो सबसे पहले आप जोरहाट रीजनल सेंटर का देख सकते हैं, इनके तरफ से बताया जा चुका है कि जून 2024 एग्जाम के लिए जो Assignment Submission है वो Start हो चुका है और लास्ट डेट है 31 मार्च 2024 सभी रीजनल सेंटर के लिए, लेकिन इसको एक्सटेंड किया जाएगा और आपको 30 अप्रैल तक असाइनमेंट सबमिट करने का मौका दिया जाएगा। फिलहाल लास्ट डेट है 31 मार्च। और IGNOU में यह रहता है कि फर्स्ट मार्च से जो Assignment Submission है वो जून एग्जाम के लिए Start हो जाता है। तो आप अपना असाइनमेंट जो भी मोड आपको बताया गया उस मोड में आप सबमिट करवा सकते हैं। साथ ही में जोरहाट रीजनल सेंटर की तरफ से एक कवर पेज भी दिया गया है, असाइनमेंट का फ्रंट पेज। जो भी जोरहाट रीजनल सेंटर के स्टूडेंट है उन्हें ये वाले फ्रंट पेज का इस्तेमाल करना होगा। इसके अलावा अगर आप किसी दूसरे रीजनल सेंटर के स्टूडेंट है तो आपको कौन सा वाला फ्रंट पेज इस्तेमाल करना है वो मैंने इस वीडियो में बता रखा है। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, इसको आप देख सकते हैं। और आपके रीजनल सेंटर की तरफ से असाइनमेंट ऑनलाइन मोड में सबमिट होने वाले है या फिर ऑफलाइन मोड में, तो वो चेक करने के लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा। लिंक मैंने नीचे दे रखा है और यहाँ पर आने के बाद आपको सभी रीजनल सेंटर का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। जितने भी रीजनल सेंटर है जो असाइनमेंट को ऑफलाइन मोड में सबमिट लेने वाले हैं उनका डिटेल मैंने यहाँ पर अपडेट कर दिया है। और वेबसाइट को मैंने कब अपडेट किया है यहाँ पर लिखा हुआ रहता है, जैसे कि मैंने आज ही अपडेट किया है, इसमें नए चीजें, तो इसको आप टाइम टू टाइम चेक करते रहिए। सभी रीजनल सेंटर की तरफ से मार्च एंड तक जो Assignment Submission का मोड है वो आपको बता दिया जाएगा, जिसमें यहाँ पर सबमिशन मोड अभी नहीं बताया गया है, आपको कुछ दिन इंतजार करना है। जो सबमिशन का मोड है वो आपको बता दिया जाएगा। पर नॉर्मली यही रहता है कि जो आपका असाइनमेंट है वो आपको ऑफलाइन मोड में स्टडी सेंटर पर जाकर के सबमिट करना होता है और सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए यही रहता है। जैसे कि दिल्ली वन रीजनल सेंटर की तरफ से यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये पीडीएफ फाइल ओपन होगा। देख सकते हैं जून 2024 एग्जाम के लिए असाइनमेंट सबमिट करने के लिए आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन ऑप्शन दिया गया है। ऑनलाइन के लिए यहाँ पर लिंक दिया गया है, ये गूगल फॉर्म है, यहाँ पर आपको अपना असाइनमेंट ऑनलाइन मोड में सबमिट करना होगा।
और बाकी के जो स्टडी सेंटर है वो ऑफलाइन मोड में सबमिट लेने वाले हैं, तो उनका यहाँ पर वर्किंग डेज और टाइम वगैरह दिया गया है, एड्रेस दिया गया है, तो इसको आप देख सकते हैं। और जो भी मोड आपको बताया गया है, Assignment Submission Start हो चुका है, आपका असाइनमेंट बन चुका है, तो जा करके आप सबमिट करवा सकते हैं। और दिल्ली थ्री रीजनल सेंटर की तरफ से जो Assignment Submission का मोड है वो बहुत ही जल्द आपको बताया जाएगा, वर्क अंडर प्रोसेस में है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, नॉर्मली आपको यही रहता है कि असाइनमेंट आपको ऑफलाइन स्टडी सेंटर पर जाकर के सबमिट करना होता है। तो अगर आपके रीजनल सेंटर की तरफ से सबमिशन का कोई भी मोड बाई चांस नहीं बताया जाता है तो स्टडी सेंटर पर आप जाना और वहां पर आप अपना असाइनमेंट सबमिट करवा देना। आपका स्टडी सेंटर कौन से डे में कितने से कितने बजे तक ओपन रहता है वो चेक करने के लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा और आपका जो भी रीजनल सेंटर उस पर क्लिक करेंगे। जैसे कि मुंबई है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, इस तरीके से ओपन होगा। सभी में आपको स्टडी सेंटर्स मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे, पीडीएफ फाइल ओपन होगा और यहाँ पर आपको सभी स्टडी सेंटर का वर्किंग डेज और टाइमिंग बता दिया जाता है। जो भी डे और टाइम दिया गया है उस दौरान आप असाइनमेंट को सबमिट करवा सकते हैं अपने स्टडी सेंटर पर जाकर के, और स्टडी सेंटर का पूरा एड्रेस भी लिखा हुआ रहता है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और अगर आपको अपडेट और जल्दी चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में विस्तार पूर्वक बता सकते हैं।